जय गौ माता दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल गौ अमृत कृषि दर्शन पे। जैसे कि दोस्तों आज दिवाली का पर्व है और आज लक्ष्मी पूजा है, तो उसके उपलक्ष्य में हमने एक नया मोल्ड बनाया था दोस्तों। चलिए आपको गोबर से लक्ष्मी गणेश बनाना सिखाएंगे दोस्तों, और आप सभी को भी दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं। तो देखिए दोस्तों, ये हमने रबर प्लस फाइबर मोल्ड ले चुका है, देख सकते हैं। ये थोड़ा सा कठिन है मोल्ड पे काम करना, इसलिए अभी तक हमने इसका वीडियो आप अपलोड नहीं किया था, पर चलिए एक बार कोशिश करते हैं कि आप लोग सीख जाए। तो देखिए, पहले जो हमारा प्रथम काम जो होता है कि पूरे मोल्ड पे ऑयल लगाने का, वो हमने काम चालू कर दिया है। देखिए दोस्तों, और गौ माता के गोबर में लक्ष्मी निवास करती दोस्तों, इसलिए गौ में बसते लक्ष्मी बोला जाता है। तो उसी के लिए हम गाय के गोबर से लक्ष्मी और गणेश दोनों बनाएंगे आज। तो इस काम को तेज़ी से करते। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से आप पूरे पार्ट पे ऑयल लगा दीजिए। देख सकते हैं इस तरीके से पूरे पार्ट में आप ऑयल लगा दीजिए। जैसे फर्स्ट पार्ट को लगभग हमने ऑयल लगा दिया है, चलिए सेकंड पार्ट को भी हम ऑयल लगा देते। तो दोस्तों सेकंड पार्ट को भी हम ऑयल लगा देते। और दिवाली में उम्मीद है दोस्तों कि आप सभी ने भी गौ में गणेश, लक्ष्मी गणेश और दीपक आदि बनाए होंगे। तो आप अपने घरों में जलाइए दोस्तों उसको, और जलाने पे एक विशेष ध्यान दीजिए कि आप उसे किसी भी लकड़ी की सतह पे ना जलाए, कांच पे ना जलाए, आप किसी एक सुरक्षित जगह पे ही उसको जलाए दोस्तों। और घी का दीपक जलाए दोस्तों, गौ माता के घी का दीपक जलाए। तो चलिए इसको भरना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से आपको भरना है। वीडियो में आप देख पा रहे हैं, पहले आप दोनों के चेहरे, लक्ष्मी गणेश है, ये आठ इंच के हैं, आप इन दोनों के चेहरों को भर दीजिए। देखिए इस तरह से भर दीजिए और भरते जाइए दोस्तों, क्योंकि आज हमने गोबर से बना रहे हैं लक्ष्मी गणेश, और आज लक्ष्मी जी का भी त्यौहार है, इसलिए आज हम इसलिए ये वीडियो आज अपलोड कर रहे हैं। तो देखिए दोस्तों, इस तरह से आपको भरना है, और ये मोल्ड में काम करना थोड़ा कठिन है, इसलिए हमने इस मोल्ड को आपको नहीं बोलेंगे कि आप लीजिए, पर आप ले भी सकते, कोई दिक्कत नहीं है। अन्य मोल्ड के लिए भी आप गौ अमृत कृषि दर्शन के व्हाट्सअप नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से आप पूरे मोल्ड को भर दीजिए। देखिए इस तरीके से आप पूरे मोल्ड को भर दीजिए। भरने का ये आसान तरीका है और बहुत ही जल्दी जल्दी हम भर के आपको दिखा रहे हैं। और आपके घरों में भी दिवाली का पर्व की पूरी धूमधाम से तैयारी चालू होगी दोस्तों, तो आप वो भी तैयारी करिए। और इस तरह से गाँव में उत्पादों का भी इस्तेमाल करके इस दिवाली को गाँव में दिवाली के रूप में बनाइए दोस्तों, क्योंकि चाइना से जो माल आता है, सीरीज आती है, वो ख़राब हो जाते हैं कुछ समय बाद, और ख़राब होने के बाद भी उनका कोई यूज़ नहीं होता। जबकि ये लक्ष्मी गणेश दिवाली दीपक ये बेकार होने के बाद भी आपका खाद का काम करेंगे दोस्तों। देखिए, और ये तो बेकार होते नहीं, पर भी देखिए इस तरीके से आप दोनों पार्ट को हमने लगा दिया और देख लेते हैं कि कितना गैप बचा हुआ है। तो चलिए इनको भरने का काम चालू करते हैं। तो देखिए दोस्तों इस तरीके से तो देख सकते हैं आप, हम इसको ऊपरी पार्ट को दबा के भर देते हैं दोस्तों। देखिए इस तरीके से आपको भरना है कि बीच में थोड़ी सी गैप बच जाए, जिससे कि जो एयर है वो आसानी से निकले और मूर्ति फटे ना। पर जो हम प्रीमिक्स इस्तेमाल करते हैं इसमें मूर्ति तो फटती नहीं, पर भी हो सकता है कभी-कभी क्रैक भी आ सकती है, पर ऐसी जनरली आती नहीं दोस्तों, पर आ सकती है। तो देखिए इस तरीके से आप प्रेस करते जाइए और उसके बेस को क्लियर कर दीजिए दोस्तों। देखिए बेस क्लियर रहेगा तो मूर्ति भी उतनी अच्छी बन के आपके सामने नज़र आएगी दोस्तों। तो देखिए इस तरीके से आप पूरे बेस को क्लियर कर दीजिए, जिससे कि ये लंबे टाइम तक टिके। और देखिए हमने लगभग पूरे बेस को क्लियर कर दिया है। और ये मोल्ड आपको पहले से बता रहे थोड़ा सा कठिन है इस पे काम करना, आप कर, करना चाहे तो कर सकते हैं और अन्य प्रकार के भी मोल्ड मंगा सकते हैं और ये भी लक्ष्मी गणेश मंगा सकते हैं। तो चलिए आप इसको खोल के दिखाएंगे। तो देखिए ऊपर दबा दीजिए, देखिए इस तरीके से सामने वाले भाग को आपको पहले निकालना है। देखिए इस तरीके से सामने वाले भाग को पहले निकाल देना है दोस्तों, जिससे कि ये मूर्ति, देखिए ये मूर्ति आसानी से निकल जाए। चलिए इसको आपको अच्छे तरीके से बताते हैं, धीरे धीरे बताते हैं कि किस तरह निकालना है। तो देखिए इस तरीके से आप निकाल दीजिए सामने वाले भाग को। देखिए हमारे लक्ष्मी गणेश जी तैयार हो गए। देखिए दोस्तों कितने सुंदर आपको दिख रहे हैं और अच्छे प्यारे नज़र आ रहे होंगे दोस्तों, देख सकते हैं आप। ये देखिए हमारे लक्ष्मी गणेश पूरे तरीके से तैयार हो गए हैं। अब चलिए हम आपको पीछे का इसका पार्ट निकाल के दिखाएंगे, वो भी बहुत ही आसानी से निकल जाएगा दोस्तों। देखिए पीछे वाले पार्ट को भी आप बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं। देखिए हमारा पीछे वाला पार्ट भी हमने निकाल दिया है। और देखिए मूर्ति आसानी से खड़ी है दोस्तों, कहीं भी आपको झुकी हुई नज़र नहीं आ रही होगी। और देखिए थोड़ी सी मिस्टेक हुई कि लक्ष्मी जी के चेहरे पे थोड़ा सा प्रीमिक्स सही तरीके से भर नहीं पाया, तो देख सकते हैं तब भी आपको पूरे क्लियर उभर के नज़र आ रहे हैं। तो जिस किसी भाइयों को भी ये मोल्ड चाहिए या बने हुए लक्ष्मी गणेश चाहिए तो गौ अमृत कृषि दर्शन के व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर सकते हैं दोस्तों। और उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय गौ माता।